Welcome to Svaroop Academy, मैं चंदन प्रसाद। आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे आपका कि हाल ही में झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा झारखंड में अठारह वर्ष से लेकर चवालीस वर्ष के उम्र के लोगों के लिए कोरोना वैक्सीन लगाने की बात की गई है, जो कि आपका झारखंड में चौदह मई से प्रारंभ किया जाएगा, जो कि यह बिल्कुल निःशुल्क होगा, फ्री वैक्सीनेशन का कार्य किया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में मुख्य रूप से हम लोग चार बातों पर चर्चा करेंगे आपका कि झारखंड में जो वैक्सीनेशन है कहाँ पर लगाया जाएगा, जहाँ पर आप वैक्सीन आप लगा सकते हैं। दूसरा आपकी आपका कि झारखंड में जो कुल कितनी आबादी है जो कि अठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष के उम्र के बीच में है, जिनको वैक्सीनेशन लगाना एक बहुत बड़ा टारगेट है, चुनौती है आपका। तीसरा हम लोग बात करेंगे कि आपका अगर वैक्सीनेशन का कार्य प्रारंभ होता है फोर्टीन्थ मई से, तो आखिर कितने दिनों में झारखंड में अपेक्षा की जा सकती है कि हाँ कि वैक्सीनेशन का कार्य पूरा किया जा सकता है। और चौथा हम चर्चा करेंगे आपका कि आखिर झारखंड को जो अठारह से लेकर चौवालीस, अठारह से लेकर चौवालीस वर्ष की उम्र है के लोगों के लिए कितने वैक्सीन की जरूरत होगी। तो इन सारे चार बातों पर हम लोग उल्लेख करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपको यहाँ पर देंगे, जिससे कि आपको सारी जो शंकाएं हैं या फिर जो भी आपको दुविधाएं हैं या फिर जो भी आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं वो आपको यहाँ पर उपलब्ध कराई जाएगी, जिससे कि आपको ये समझ में आ सके कि हाँ कि वैक्सीनेशन का कार्य किस तरह से चल रहा है और जल्द से जल्द आप भी अपना वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करवा लें, आपके लिए सही रहेगा। अगर हम बात करें तो झारखंड में वैक्सीनेशन जैसा कि आपको केंद्र सरकार ने बताया था कि एक मई से ही प्रारंभ किया जाएगा, लेकिन अभी तक झारखंड में आपका जो जनवरी से प्रारंभ हुआ था, आपका जनवरी से लेकर आपका आज आपका दस ग्यारह मई है, तब तक आपका जो वैक्सीनेशन का कार्य चला आपका पैंतालीस वर्ष से एबव के लोगों के लिए आपका वैक्सीनेशन का कार्य किया गया है आपका। हाँ, कुछ अलग अलग जो जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे उनके लिए अलग अलग व्यवस्था की गई थी, उनके लिए वैक्सीनेशन का कार्य, जिसमें कि आगे हम लोग देखेंगे कि अभी तक कितने भी झारखंड में वैक्सीन लग चुके हैं। अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने बताया कि झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा जो घोषणा की गई है कि चौदह मई से वैक्सीन का कार्य किया जाएगा आपका, जिसमें कि अठारह से एबव वाले, अठारह से प्लस मतलब कि चौवालीस वर्ष तक के लोगों के लिए वैक्सीन लगाया जाएगा। अगर हम बात करें तो जैसा कि आपको पता है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो घोषणा की गई थी कि एक मई से हम वैक्सीन लगवाएंगे, उसके लिए एक आपको पोर्टल भी है आपका और ऐप है जहां पर आपकी जाकर आप वैक्सीनेशन के लिए अगर अठारह से चौवालीस वर्ष के बीच में है तो आप वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो अभी तक का जो रजिस्ट्रेशन हुआ है, हमने यहाँ पर एक रेफरेंस लिया है दैनिक भास्कर से, जिसमें कि ये बताया गया है कि झारखंड में जो अभी तक रजिस्ट्रेशन हुआ है करीब आपका उनतीस हजार के लगभग टोटल, हाँ उनतीस हजार दो सौ छह युवाओं ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है, जिसमें कि रांची से सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन हुआ है, जिसमें कि आपका नौ हज़ार सात सौ अस्सी लोगों ने रजिस्ट्रेशन अभी तक करवाया है अपने वैक्सीनेशन के लिए। ये तो जानकारी होगी जिसमें कि रजिस्ट्रेशन, बाकी चीज़ें हैं कि आपका बहुत सारे लोग तो झारखंड में ऐसे हैं कि जो डायरेक्ट वैक्सीनेशन लेना चाहते हैं आपका, वो ऑनलाइन पोर्टल वगैरह या फिर अन्य सुविधाओं का उपयोग भी नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए वैक्सीन जो दिया जा रहा है आपका, तो जो रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं उसके आधार पर भी मिलेगा, और जो रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए हैं वो डायरेक्ट जाकर सेंटर पर आधार कार्ड दिखाकर आप वहाँ पर वैक्सीन ले सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं तो आपका कि कि राज्य में कितने लोग हैं जिनको अठारह प्लस से लेकर चौवालीस तक एज ग्रुप के लोग हैं, तो इस आधार पर पता चलता है आपका कि झारखंड में करीब आपका एक पॉइंट पाँच सात करोड़, मतलब डेढ़ करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जिनकी उम्र अठारह से ज़्यादा है और चौवालीस के बीच में है, तो उनको वैक्सीन लगाना है अभी। और अगर हम बात करें तो जितनी वैक्सीन की रिक्वायरमेंट होगी तो उसमें कितना कितना वैक्सीन अभी दस ग्यारह मई तक आ चुके हैं, ये ग्यारह मई तक का डाटा है आपका। तो अभी आपको बता दें कि जो युवाओं के लिए आपका वैक्सीनेशन का कार्य झारखंड में किया जाएगा, उसके लिए झारखंड में दो लाख चौंतीस हजार टीका केंद्र सरकार के द्वारा भेजा गया है, जिसमें कि झारखंड में भी दो तरह के टीके लगाए जा रहे हैं आपका। आपको पता है कि भारत में जो आपका दो मुख्य रूप से आपका वैक्सीन है आपका, एक कोवैक्सीन और एक कोविशील्ड। तो झारखंड में जो ये दो लाख चौंतीस हजार जो टीका भेजा गया है उसमें से आपका one lakh thirty four thousand Covaxin के टीके हैं और एक लाख जो डोज है आपका वो आपका कोविशील्ड के डोज है। और अन्य जानकारी की बात करें तो आप सबसे पहले हम लोग ये बात करते हैं कि झारखंड में जो वैक्सीन लगाया जाएगा ये फोर्टीन्थ मई से, तो कहाँ लगाया जाएगा? तो जो वैक्सीन लगाया जाएगा आपको सेंटर पर, जैसा कि आपने हमने बताया आपको कि झारखंड में बहुत सारे सेंटर है। जैसे कि हम इलेवेंथ मई के जो न्यूज़पेपर में जो इंफॉर्मेशन उसके अंदर अगर हम बात करें तो झारखंड में अभी चौवन केंद्र है जहां पर टीकाकरण का कार्य किया जा रहा है। इसके अलावा विभिन्न जिलों में विभिन्न संख्या के आधार पर, जैसे कि कहीं पर कोई जिला में बीस है, कोई पंद्रह है, कहीं पर चौंतीस है, कहीं पर तैंतीस है, तो इस तरह से वहां पर टीकाकरण केंद्र है जहां पर वैक्सीन लगाया जा रहा है आपका। तो जैसे कि पहले अभी तक का जो सिस्टम है, क्योंकि फोर्टीन्थ मई से यहाँ पर प्रारंभ होगा, तो अभी जो सिस्टम है आपका कि अगर पैंतालीस ईयर्स से एबव को अभी टीका लग रहा है झारखंड में, जो कि आपका प्रारंभ हुआ था, बहुत दिनों से चल रहा है आपका, तो इसमें उनके केंद्र पर जाना पड़ता है और आधार कार्ड दिखाना पड़ता है और उसके बाद उनको वैक्सीन लगाया जाता है आपका। यही सिस्टम चल रहा है आपका। अगर हम बात करें कि कितने महीनों में ये तो वैक्सीन है, पहला प्रश्न तो यही था हमारा कि झारखंड में वैक्सीन कहाँ लगाया जाएगा, तो वैक्सीन लगाने के प्रोसेस हमने आपको बता दिया। अब बात करते हैं कि झारखंड में जो वैक्सीनेशन का कार्य किया जा रहा है तो वो आखिर कितने दिनों में पूरा किया जाएगा।
अभी हमने बताया कि झारखंड में जो अभी टीकाकरण का प्रारंभ किया गया है तो अठारह प्लस मतलब अठारह से लेकर आपका चौवालीस वर्ष, हम यहाँ पर भी इग्नोर कर रहे हैं, आपका ध्यान रखिएगा ये पैंतालीस इयर्स के लिए अलग से चल रहा है तो उसको हम यहाँ पर नहीं ले रहे हैं आपका। ये जो जानकारी दी गई है डेढ़ करोड़ मतलब एक पॉइंट पाँच सात करोड़ जो आबादी है अठारह से लेकर चौवालीस वर्ष के लोगों की जो उम्र है उम्र है उसके बारे में यहाँ पर बता रहा है। अगर हम बात करें तो दो डोज सामान्यतः लगाए जाते हैं आपका, तो अगर हम बात करें तो एक पॉइंट पाँच सात को अगर दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये करीब आपका तीन पॉइंट एक चार करोड़ आपका वैक्सीन की जरूरत पड़ेगी। थ्री पॉइंट मतलब तीन करोड़ चौदह लाख वैक्सीन आपको चाहिए इतनी बड़ी जनसंख्या के लिए जो कि झारखंड में लगाए जाने हैं। अभी सरकारी डाटा के अनुसार अगर हम बात करें तो झारखंड में करीब जितना भी भेजा जाता है वैक्सीन उसमें छह प्रतिशत आपका वेस्ट चला जाता है, मतलब बर्बाद हो जाता है वैक्सीन लगाते वक्त या फिर किसी तरह से वो वेस्ट चला जाता है। हाँ, ये कम हो गया होगा अभी कुछ दिनों में, लेकिन पहले का जो डाटा था आपका अप्रैल के लगभग, मार्च के लगभग, अप्रैल के लगभग आपका तो छह परसेंट आपका वेस्ट चला जाता है। मतलब कि अगर हम इसमें बात करें तो करीब आपका अगर भारत सरकार अगर राज्य राज्य सरकार को अगर साढ़े तीन करोड़ आपका डोज देती है तब जाकर इतने बड़ी संख्या को मतलब कि एक करोड़ संतावन लाख लोगों को वैक्सीन लगाया जा सकता है। क्योंकि अगर साढ़े तीन करोड़ की बात करें तो करीब आपका इसमें छह प्रतिशत आपका अगर वेस्ट चला जाता है तो करीब ये इक्कीस लाख के लगभग आता है। तो इक्कीस लाख साठ हजार के लगभग आपका वेस्ट चला जाएगा, आपका इक्कीस लाख के लगभग ये आप, आपका आएगा। अगर इक्कीस लाख अगर वेस्ट चला जाएगा तो अगर बचता है आपका तो उतने वैक्सीन से आपका दो डोज आपका प्रति व्यक्ति यहाँ पर लगाया जा सकता है। ये आपका एक आकलन है। अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली को आपको यहाँ पर एक बताना चाहेंगे आपका, दिल्ली में अगर हम आज दिल्ली की बात करें जो जो वर्तमान स्थिति दिल्ली है, क्योंकि आपको वहां पर पता है कि चौदह सॉरी अठारह वर्ष से ज्यादा उम्र वाले लोगों को भी वैक्सीन कार्य प्रारंभ हो चुके हैं। तो दिल्ली में भी रोजाना करीब एक लाख वैक्सीन लगाया जा रहा है, रोजाना एक लाख वैक्सीन लगाया जा रहा है। और दिल्ली में अभी जो वैक्सीन लगाया जा रहा है जिसमें कि पचास हजार जो पैंतालीस वर्ष से कम उम्र के हैं, मतलब कि अठारह वर्ष से लेकर आपका पैंतालीस चौवालीस वर्ष के बीच के लोगों को पचास हजार डेली वैक्सीन लग रहा है। और पैंतालीस वर्ष से जिसकी उम्र ज्यादा है उसे पचास हजार करीब लोगों को वैक्सीन लग रहा है डेली, मतलब कि डेली आपका एक लाख वैक्सीन का कार्य किया जा रहा है। दिल्ली की जनसंख्या की बात करें तो कुल जनसंख्या करीब दो करोड़ के लगभग है और अठारह वर्ष से करीब उम्र के मतलब डेढ़ करोड़ है, मतलब कि झारखंड की स्थिति जैसा है वहां पर। मतलब कि झारखंड में भी देखिए यहाँ पर अठारह से लेकर आपका अठारह से लेकर आपका चौवालीस वर्ष की उम्र के लोगों की संख्या कितना है, डेढ़ करोड़ के लगभग है आपका। और वही स्थिति दिल्ली में भी, भी है कि अठारह वर्ष से चौवालीस वर्ष की उम्र के लोगों की संख्या डेढ़ करोड़ के लगभग है। और यहाँ पर जो आपका है पचास लाख से लगभग जो ज्यादा लोग हैं आपका पैंतालीस वर्ष से ज्यादा उम्र के लोग हैं, मतलब कि आपका डेढ़ करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाना अभी वहां पर कार्य किया जा रहा है। दिल्ली की सी एम की जो रिक्वायरमेंट है, उन्होंने जो अभी डाटा केंद्र सरकार को दिया है, उन्होंने एक प्रेस भी किया था, उसमें उन्होंने बताया था कि अगर हम बात करें दिल्ली की जनता की तो डेढ़ करोड़ अगर उनको वैक्सीन लगाना है तो करीब उनको तीन करोड़ वैक्सीन की जरूरत होगी। और अभी आपका चालीस लाख वैक्सीन केंद्र सरकार ने उनको दिया है। अगर हम बात करें दिल्ली के सी एम के अनुसार तो तीन महीनों में वो टारगेट रखे हैं कि दो करोड़ साठ लाख वैक्सीन उनको चाहिए, जो कि वो लगाने के लिए टारगेट रखे हैं आपका। क्योंकि अगर बात करें तो एक लाख वो वैक्सीन लगा रहे हैं अभी डेली, तो अगर इनकी क्षमता तो और दिनों दिन बढ़ाते जाएंगे, जैसे कि अभी सौ स्कूलों में, दो सौ स्कूलों में लगाए जा रहे हैं। अगर ये क्षमता और बढ़ती है और आने वाले दिनों में दिल्ली में ये बोला गया है आपका कि ढाई सौ से तीन सौ स्कूलों में वैक्सीन का कार्य किया जाएगा, तो मतलब कि ये जस्ट डबल हो सकता है, दो लाख वैक्सीन भी डेली बेसिस पर लगाए जा सकते हैं। तो वो तीन महीनों में अपने टारगेट को पूरा करने का लक्ष्य रखते हैं। अगर हम इन सारे चीज़ों को भी हटा दें तो दिल्ली के आधार पर ही हम लोग अपने राज्य की बात करें तो करीब झारखंड को भी तीन करोड़ तीन करोड़ अगर देखा जाए तो तीन करोड़ से ज्यादा ही, इसलिए हम यहाँ पर टारगेट लेके चले हैं कि साढ़े तीन करोड़ के लगभग वैक्सीन चाहिए। अगर डेली बेसिस पर अगर हम एक लाख नहीं बोलते हैं, अगर झारखंड सरकार हमको, आप झारखंड की स्थिति तो देख ही रहे हैं आपका कि अगर झारखंड की बात करें तो एक करोड़ वैक्सीन मतलब एक लाख वैक्सीन एक दिन में लगाना तो मुश्किल है, क्योंकि अगर सेंटर की बात करें तो अभी जैसे कि हमने बताया कि झारखंड के रांची जिले में चौवन केंद्रों पर ये वैक्सीन लगाया जा रहा है आपका, तो आने वाले दिनों में इसे भी बढ़ाया भी जा सकता है। अन्य जिलों की बात करें तो झारखंड में चौबीस जिलों हैं, तो कहीं कहीं बताया जा रहा है कि ये तीस सेंटर है जहां पर वैक्सीन लग रहा है, कहीं पर दस है, कहीं पर पंद्रह है, तो इस तरह से वैक्सीन वहां पर लगाए जा रहे हैं पहले डोज का। दूसरी डोज के लिए अलग अलग सेंटर बनाए जाते हैं, उसके लिए अलग टारगेट होता है आपका। तो ये सारी स्थितियां हो गई कि मतलब कि आने वाले दिनों में अगर हम बात करें तो साढ़े तीन करोड़ वैक्सीन लगाना अगर सरकार को है, अगर झारखंड सरकार अगर कार्य करती है तो मान लीजिए दिल्ली में एक लाख वैक्सीन लग रहे हैं डेली, जिसमें कि पचास हजार तो ऐसे प, आपका पचास से ऊपर वाले, सॉरी पैंतालीस से ऊपर वाले एज के लोग हैं और अठारह से चौवालीस वाले के लिए पचास हजार का वैक्सीन, पचास हजार लोगों को वैक्सीन डेली लग रहा है आपका। अगर यही टारगेट झारखंड सरकार भी रखती है तो आने वाले दिनों में भी झारखंड में भी आपका तीन से चार महीनों में अपेक्षा की जा सकती है। हाँ, लेकिन वैक्सीन होनी चाहिए केंद्र सरकार जैसा, लेकिन अभी स्थिति है मात्र अभी झारखंड को दो पॉइंट तीन चार मतलब दो लाख चौंतीस हजार वैक्सीन ही मात्र मिले हैं, तो वो कितना जल्दी कार्य होगा ये बताना मुश्किल है।
अब बात करते हैं कि झारखंड को कुल वैक्सीन की कितना जरूरत होगी, वो तो हमने आपको यहाँ पर बता दिया है, आपका करीब आपका तीन साढ़े तीन करोड़ वैक्सीन की यहाँ पर जरूरत होगी। अगर कितने महीनों में कार्य किया जाएगा तो इसका टारगेट रख सकते हैं, अगर इस आधार पर चलते रहे कि अगर आप वैक्सीन अगर लगाया जाता है आपका डेली बेसिस पर अगर सत्तर हजार भी मान लीजिए, हम झारखंड में बोलते हैं कि सत्तर हजार अगर डेली वैक्सीन लग रहा है आपका, तो ये करीब आपका जो कार्य पूरा किया जाएगा आपका करीब आठ से नौ महीनों में आपका ये कार्य पूरा किया जा सकता है। लेकिन स्थिति झारखंड में ऐसी नहीं है कि दिल्ली की हम आप इसकी तुलना कर सकें, यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्थिति खराब है, जैसा कि आप यहाँ पर एक्सपीरियंस भी ले रहे होंगे। आगे हम बताएंगे क्योंकि अभी तक जनवरी से वैक्सीन लगना प्रारंभ हो चुके थे, केंद्र सरकार वैक्सीन वगैरह ला चुकी थी, तो आगे हम लोग देखेंगे कि अभी तक कितने वैक्सीन लग चुके हैं झारखंड में। आगे हम बात करें तो अभी जो झारखंड सरकार ने अपना टारगेट रखा है, तो झारखंड सरकार ने अभी जो ऑर्डर दिया है पचास लाख डोज का ऑर्डर दिया है, पचास लाख डोज का ऑर्डर दिया गया है और ये दोनों कंपनियों को दिया गया है। आपको पता है कि जो कोवैक्सीन है आपका भारत बायोटेक के द्वारा तैयार किया जाता है, कोवैक्सीन भारत बायोटेक, और जो कोविशील्ड है आपका, कोविशील्ड आपका जो सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा ये तैयार किया जाता है। तो दोनों को आपको पच्चीस पच्चीस लाख ऑर्डर दिए गए हैं, लेकिन दोनों कंपनियां ने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं और बोले हैं कि हम इतना नहीं दे सकते हैं। अभी अगर बात करें तो एक न्यूज़पेपर के आधार पर तो झारखंड में अभी फिलहाल अभी आपका छः लाख चौंतीस हज़ार के लगभग टीके हैं, जिसमें कि अठारह प्लस के लिए आपका दो लाख चौंतीस हज़ार टीके रखे गए हैं और बाकी आपका जो चौवालीस प्लस मतलब पैंतालीस वर्ष से एवं के उम्र के लिए चार लाख डोज अभी रखे गए हैं आपका, जिसमें कि कार्य चल रहा है आपका। अब बात करते हैं अंत में कि जो झारखंड में जनवरी से लेकर अभी तक कितने लोगों को टीकाकरण किया जा चुका है। तो चूंकि आपको पता है कि जो टीकाकरण हो रहा है अभी आपका, वो बहुत सारे एज ग्रुप के लोगों को, जैसे कि जनरल जो लोग थे आपका आम पब्लिक पैंतालीस से एवं के लिए सभी के लिए टीकाकरण था, और बाकी आपका जो सरकारी काम करने वाले हैं या फिर जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं तो उन सब के लिए टीकाकरण कार्य चल रहा है। तो अभी तक झारखंड में आपका आप देख सकते हैं आपका कि चौदह लाख के करीब आपका पुरुष को और तेरह लाख करीब महिलाओं ने अपना टीकाकरण करवा लिया है, जिसमें कि आपका उनतीस लाख आपका कोविशील्ड टीकाकरण दिया गया है। उनतीस लाख तिरसठ हजार तीन सौ बासठ लोगों को कोविशील्ड टीका दिया गया है और तीन लाख उनचालीस हजार सात सौ छिहत्तर लोगों को कोवैक्सीन दिया गया है।
अगर हम कोरोना की बात करें तो आपको बता दें, मतलब इसके केसेस की बात करें तो केसेस तो बहुत कम आए हैं कोविड जो कि वैक्सीन लगने के बाद। एक और चीज़ हम यहाँ पर बात करेंगे कि बहुत सारे लोगों को मन में डर है कि वैक्सीन ले लेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। सोशल नेटवर्किंग साइट पर भी बहुत सारे ऐसे अफवाह फैलाए जा रहे हैं, उसके लिए तो अलग हम एक वीडियो भी बनाएंगे और इस वैक्सीन के बारे में भी बात करेंगे, दोनों चीज़ पर बात करेंगे अगले वीडियो में। जो वैक्सीन झारखंड में दिया जा रहा है, हम झारखंड के लेके चलेंगे, आपका कोवैक्सीन दिया जा रहा है और कोविशील्ड दिया जा रहा है। तो इन दोनों वैक्सीन के क्या आखिर प्रभाव होते हैं, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि करीब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जितने लोगों को यहाँ पर वैक्सीन दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं करीब बत्तीस लाख लोगों को अभी तक वैक्सीन दिया जा चुका है झारखंड में आपका, सभी को मिलाकर। तो उसमें से मात्र आपका zero point zero one nine प्रतिशत लोगों ने ही टीका लेने के बाद ये कुछ स्वास्थ्य संबंधित शिकायतें की है, वरना सभी स्वच्छ थे। और कोरोना अगर इनको हुआ भी है तो बहुत कम केसेस हुए हैं जहां पर किसी को ज़्यादा इफेक्ट किया या फिर उनकी मृत्यु हुई है। तो उन दोनों वैक्सीन के बारे में अगले वीडियो में बताएंगे। अब बात करते हैं आपका कि जो ये तो ओवरऑल टीका हो गया कि जितने भी फ्रंट लाइन वर्कर्स थे, सरकारी कर्मचारी या फिर जो भी व्यक्ति थे और पैंतालीस से एबव के लोग थे, उनको टीका दिया गया है। तो ये पूरा फैक्ट फाइल था आपका। अब इसमें जैसे कि फ्रंट लाइन वर्कर्स को जो अभी तक मिला है आपका अठारह से पैंतालीस वर्ष की उम्र की बात करें तो तीन लाख बावन हजार लोगों को टीका ऑलरेडी लग चुका है। लगाना कितना है, अठारह से पैंतालीस चौवालीस वर्ष की उम्र के लोगों को वन पॉइंट फाइव सेवन, मतलब एक करोड़ संतावन लाख लोगों को, जिसमें कि पहले ही खुद आपका करीब साढ़े तीन लाख लोगों को टीका लग चुका है और बाकी के भी बहुत बड़ी संख्या को, मतलब डेढ़ करोड़ के लगभग लोगों को आप ले सकते हैं कि आपको उनको टीका लगाना जरूरी है। तो ये टारगेट वगैरह था जिसके अंतर्गत हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस की है। अब फोर्टीन्थ मई से हम लोग देखते हैं कि क्या आखिर होगा, किस तरह से टीकाकरण यहाँ पर कार्य किया जा रहा है। दिल्ली में तो हम लोग देख चुके हैं, लेकिन दिल्ली और झारखंड की तुलना सही नहीं होगा। दिल्ली कहाँ दिल्ली ही है और झारखंड अपना झारखंड ही है। झारखंड के मुख्यमंत्री खुद बोलते हैं कि हमारा राज्य जो है गरीब राज्य है। तो अब आ, आगे उनको देखना है कि किस तरह से गरीब राज्य को वो संवारते हैं और किस तरह से उनको बनाते हैं आगे। और लोगों की अपेक्षाएं भी उनसे बहुत ज़्यादा है आपका, हर लोगों की। तो और भी इसमें बहुत सारे लोगों को टीकाकरण के लेकर बहुत सारे संशय हैं, अफवाह वगैरह फैलाए गए हैं, तो उन चीज़ों पर भी हम अगले वीडियो में बात करें। लेकिन यहाँ पर हम बताना चाहेंगे आपका कि आप इसमें किसी तरह का डाउट मत रखिए और किसी अफवाह पर ध्यान मत दीजिए। जो भी आपको टीका मिलता है जरूर उसे आप लगाइए और जल्द से जल्द लगाइए और अपने आसपास जितने भी लोग हों सबको लगाने के लिए प्रेरित कीजिए। तो इन दोनों के बारे में वैक्सीन जो यहाँ पर लगाए जा रहे हैं अगले वीडियोस में डिस्कस करेंगे और भी अन्य बातें करेंगे आपका। आज के लिए बस इतना ही, thank you.